दोस्तों, अगर आपने भी किसी ऐसे व्यक्ति के साथ सेक्स किया है जिसको एड्स था या एड्स है, तो आपको क्या करना चाहिए? अगर आपको पता चलता है कि आपने किसी अनजान व्यक्ति के साथ सेक्स किया है और आप उसको एड्स हो सकता है, आप कंफर्म नहीं है, तो वो अलग बात है, वो भी इसी कैटेगरी में आएंगे। और जिनको कंफर्म है कि उसको एड्स था तो वो भी, सबसे पहले आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, आप डिप्रेशन में मत आइए। अगर आपको एड्स भी होता है तो आप डिप्रेशन में आके अपने ही शरीर को ख़राब करेंगे। लेकिन कुछ चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, वो इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसलिए ध्यान से देखिएगा। अगर आप एक hiv patient है तो भी आपको ये वीडियो देखनी बहुत ज़रूरी है। अगर आप नहीं हैं और आपको डर है तो भी आपको ये देखनी चाहिए, और आम आदमी की जनरल नॉलेज की चीज़ है। सबसे पहले हमें हमेशा किसी के साथ अनजान व्यक्ति हो या प्रोस्टिट्यूट हो जिनके साथ पेड सेक्स करते हैं, उन लोगों के साथ आपको हमेशा कॉन्डम का ही यूज करना चाहिए। दूसरी बात, कभी भी कोशिश करिएगा कि हमेशा हमारा ब्लड से उनके ब्लड का कभी मिक्सिंग ना हो, यानी कि कभी भी आप अगर किस भी कर रहे हैं तो कट ना लगे मुंह के मुंह के थ्रू, या आप सेक्स कर रहे हैं तो बिना प्रोटेक्शन के साथ ना करें। अगर आपने बिना प्रोटेक्शन के साथ सेक्स कर लिया है और आपको डर है कि एड्स हो सकता है, उसके पीछे पूरे पूरे चांसेस नहीं है कि आपको एड्स हो सकते हैं, लेकिन इसका विंडो पीरियड होता है, उसके बाद कंफर्म हो जाता है कि आपको एड्स होगा नहीं होगा। लेकिन अगर आपने धुआंधार, कहते हैं ना, लंबे समय तक सेक्स किया है और बिना कॉन्डम से लगातार सेक्स किया है, तो hiv patient के साथ किया है, तो आपको एड्स होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके बीच आप सोचो कि हम एलोपैथी कुछ दवाई ले लें जिससे हमारे शरीर में वायरस चला जाए है, वो रुक जाए, या एक आयुर्वेदिक विंडो पीरियड आप इलाज ले सकते हैं। इसका आयुर्वेदिक विंडो पीरियड का इलाज मैंने बहुत बताया है, वो इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। लेकिन आपको कभी डिप्रेशन में नहीं आना है, आपको एड्स हो ना हो वो तो अलग बात है, लेकिन सबसे पहले ये याद रखना है कि नेक्स्ट टाइम कभी भी किसी के साथ भी आप सेक्स करो तो कभी भी बिना कॉन्डम के बिना नहीं करना चाहिए। सेक्स करना ही छोड़ देना, लेकिन बिना कॉन्डम के आप उस पार्टनर, उस महिला या पुरुष के साथ सेक्स नहीं करना है। आज के समय आप लोगों ने सेक्स के चक्कर में पागल होकर आप ये नहीं देखते हो कि आपको आने वाली पूरी लाइफ में कुछ बीमारियां भी हो सकती हैं। ज़रूरी नहीं एड्स ही हो, सिफिलिस, हर्पीज ये भी हो सकता है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाह रहा हूँ, डिप्रेशन में आने की जरूरत नहीं है। आप इस नंबर पे कॉल करके पूरा सांत्वना और डिटेल अपनी ज़िंदगी में आगे क्या करना है उसके बारे में पता करें। और बाकी ज़िंदगी में कभी भी कभी किसी के साथ सेक्स करना है तो बिना कॉन्डम मत करिए, अपनी वाइफ को छोड़कर, अपने पार्टनर को छोड़कर, जो आपको ज़िंदगी भर जिसके साथ आपको सेक्स करना है उसके साथ ही आप कॉन्डम से कर सक, बिना कॉन्डम के कर सकते हैं। ओके, कॉन्डम बच्चा पैदा करने ना करने के लिए ही नहीं होता है कि हाँ हमें बच्चा नहीं करना है उसके लिए नहीं, बहुत सारी बीमारियों से बचाने के लिए भी होता है। आपकी लाइफ आगे आने वाली लाइफ बर्बाद होने से बचाने के लिए भी कॉन्डम ज़रूरी है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।